हेलो फ्रेंड्स नमस्कार वेलकम बैक तो माई चैनल फैशन वर्ड फ्रेंड्स अगर आपके पास प्लेन फैब्रिक रखा है और आप सोच रहे हैं कि आप अपने प्लेन फैब्रिक को किस तरह से यूज कर सके तो आज हम ऐसे पांच तरीकों के बारे में बात करेंगे जिसे आप अपने प्लेन सूट को स्टाइलिश लुक दे सकते हैं तो नमबर वन है कि आप सिंपल सलवार सूट की बजाए इस तरह का सलवार सूट रेडी करवा सकते हैं जिसमें आपका नेक डिजाइन भी स्टाइलिश बन जाएगा और आपका प्लेन फैब्रिक भी अच्छे से यूज़ हो जाएगा और आपकी एक स्टाइलिश ड्रेस रेडी हो जाएगी इसमें आप देख रहे होंगे कि लैस का यूज़ किया गया है नेक डिजाइन पर और काफि फैबलस लुक दे रहा है तो अगर नमबर टू के बारे में बात करें तो हम आप इस तरह से प्लेन कर सकती है तो हम नमबर थी की बात करें तो आप इस तरह से जो है जिस तरह से आपको पता होगा कि आज कल कोड सेट जो है काफी ट्रेंड में चल रहे है तो इस तरह का आप कोड सेट बनवा सकते है इस तरह से आप क्रॉप टोप बनवा सकते है और साथ में जो है आप प्ला प्लेंस गर्टन कबshift करें और सब्सक्राइब इस तरह में और सेंटर में बटन compressed लग्वागर और सात में kोलर नेक बनवागर इस तरह से आप प्लेंग शूट को रेडी करवा सकते है इस तरह के आप ऑफ्पे वीयर कर वीयर या फिर आप जोब करते हैं इस तरह की ड्रेस जो है आप वहाँ पर वियर कर सकते है और आप काफी stylish लुक भी देगी फ्रिंट्स नमबर 5 की बात करें तो आप इस तरह से जो है वो अनारकली ड्रेस तयार करवा सकते है अनारकली ड्रेस आप प्लेन फैबरिक से तयार करवाए और साथ में आप कोई sequence वर्क वाला या shimmery फैबरिक लेकर इस तरह से jacket अटेच कर सकते है और साथ में अवल शेप जो है नेक डिजाइन बनवा सकते है अवल शेप नेक डिजाइन जो है आज कल काफी trend में चला हुआ है तो आप simple नेक की बजाए इस तरह का नेक डिजाइन बनवा सकते है जो काफी देखने से काफी खूब सूरत लगेगा तो friends अगर आपको ये 5 style जो है अगर आपको पसंद आए हो तो वीडियो को like जरूर कर दीजेगा और share भी कर दीजेगा और अगर चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो subscribe के बिना बिल्कुल भी मच जाएगा और notification bell को भी प्रेस कर दीजेगा ताकि आने वाली वीडियो की notification आपको सबसे पहले मिल जाए इस तरह की और वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe जरूर करना friends तो मिलते है ऐसी ही और वीडियो के साथ next वीडियो में till then bye bye friends take care thanks for watching